भक्ति प्रियो माधव न च गुणैर, वो गुण से नहीं भक्ति से रीझते हैं। और ये भक्ति सब कर सकते हैं, कोई अपेक्षा नहीं। कर्मकांड में नियम है, आप कैसा द्रव्य का प्रयोग कर रहे हैं, शुद्ध कमाई का होना चाहिए, फिर सही सही द्रव्य होना चाहिए। लेकिन भक्ति में ऐसा नहीं है। पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति। तुम मुझे पत्र दे दो, पुष्प दे दो, फल दे दो, जल दे दो, तुलसी दल दे दो, जो देना है दे दो, लेकिन भक्ति से देना, मैं सब ग्रहण कर लूंगा। बताइए, जो इतने सरल हैं, इतने दयालु हैं कि जो पत्र पुष्प से रीझ जाते हैं, ऐसे दयालु को छोड़कर हम अनेक प्रकार के अवलंब ले रहे हैं, अनेक प्रकार के मार्गों में जा रहे हैं, जो सीधी सीधी भक्ति से रीझ जाते हैं केवल जल पत्र पुष्प से। तो बिना मतलब के ये अन्य मार्गों में क्यों नाक रगड़ रहे हो? और जहां जा भी रहे हो ना, तो अंत में भक्ति तो करनी है, भले ही वो ज्ञान के साधन हो, एकत्व वाला, तो भी बिना भक्ति के तो वो मिलेगा नहीं। तो क्यों नहीं सीधी सीधी भक्ति कर लेते? सोचिए कितने दयालु हैं, इतने दयालु तो हम लोग भी नहीं हैं। बताइए, जो पत्र पुष्प से रीझ जाए, आपको कोई रिझा सकता है? यदि मान लीजिए आपके घर दामाद आ जाए और आप सवेरे चार बजे नंगे पांव इतनी ठंड में बढ़िया कोमल कोमल आम के पत्ते, तुलसी के पत्ते, बेल के पत्ते तोड़ कर लाएं और उसे चांदी की प्लेट में दामाद के सामने रखें कि दामाद जी, आपका हम इतना सम्मान करते हैं और इतने प्यार से सवेरे के कड़ाके की ठंड में नंगे पांव जाकर हम ये पत्ते लाए हैं, कृपया इन पत्तों का नाश्ता कीजिए।
और दामाद है भाई, भगवान के बाद दामाद का नंबर होता है, इतना स्पेशल। तो मुझे बताइए, है कोई ऐसा दामाद जो इस नाश्ते को ग्रहण करेगा? वो कहेगा मैं क्या आपको गाय भैंस दिखता हूं? अरे गरम गरम पूड़ी उड़ी खिलाओ, ये क्या खिला रहे हैं, घास फांस पत्ते? बताइए क्या हम रीझेंगे? क्योंकि हमें तो वस्तु चाहिए ना, और भगवान को वस्तु से कोई लेना देना नहीं। तुलसी दल मात्रेण जलस्य चुलकेन वा, तो जो जरा सी तुलसी और जल से रीझ जाएं, बस जो कहते हैं केवल प्यार से खिला देना, प्रेम से दे देना, इतने प्यारे इतने दयालु, तो क्यों नहीं जाते उनकी शरण में? क्यों नहीं सीधी सीधी भक्ति कर लेते? कर्मकांड में नियम है, मुर्दा घाट में श्मशान में बैठकर आप यज्ञ नहीं कर सकते, अशुद्ध। लेकिन भगवान नाम में कोई स्थान की अपेक्षा नहीं, जहां आप नाम लेना चाहें वहां ले लीजिए, मुर्दा घाट में लीजिए, गुसल खाने में लीजिए, रसोई घर में लीजिए, जहां लेना है वहां लीजिए, खुली छूट, स्वतंत्र। अच्छा, गंदे से गंदे स्नान स्थान पे भी नाम ले सकते हैं? हाँ हाँ, उसमें क्या है? नहीं जी, यदि गंदे स्थान में हम भगवान का नाम लेंगे तो भगवान का नाम अशुद्ध नहीं हो जाएगा? अरे इस फिलॉसफी को अपने मस्तिष्क में सदा के लिए अंकित कर लो कि भगवान परम शुद्ध हैं, वो कभी अशुद्ध नहीं होते। उनमें जितनी अशुद्ध चीजें चली जाएं वो शुद्ध हो जाएंगी, लेकिन वो कभी अशुद्ध नहीं हो सकते, वो परम शुद्ध हैं। अग्नि में आप जो कुछ भी डालिए, जूता चप्पल घी जो डालना है डालिए, अग्नि सबको अपने में लीन कर लेती है, समेट लेती है। अग्नि के स्वरूप में अशुद्धता नहीं होती, वो सर्वभुक है। ऐसे ही भगवान का नाम जो समस्त शक्तियों से युक्त है, वो नाम कभी अशुद्ध नहीं हो सकता। तो भक्ति में कोई नियम नहीं, जैसा लेना चाहें आप वैसा नाम लीजिए, कोई स्थान की अपेक्षा नहीं। जैसे एक माँ अपने बच्चे को जब प्यार करती है, जब उसकी भक्ति करती है, अपने बच्चे की प्रेम करती है, सेवा करती है, तो क्या वो पर्टिकुलर स्थान में बैठ के करती है क्या कि मैं ड्राइंग रूम में बैठ के बेटे से सेवा करूंगी, लेकिन जब मैं बेडरूम में रहूंगी तो नहीं करूंगी? उसको स्थानवान से मतलब नहीं है माँ को, वो तो निरंतर प्यार करती है।
कोई स्थान की अपेक्षा नहीं, कोई समय की अपेक्षा नहीं। माँ समय देखकर अपने बच्चों से प्यार नहीं करती। प्यार में समय क्या, स्थान क्या, प्यार तो प्यार है, वो तो मन की बात है। निरंतरता, मन की आसक्ति निरंतर माँ की अपने बच्चे में होती है। ऐसे ही भक्ति माने प्रेम, भगवान में अटैचमेंट, लगाव, आसक्ति। तो ये भक्ति है क्या, इसको समझ लीजिए। देखिए, थोड़ा सा गंभीर विषय है, ध्यान से सुनिएगा। दो प्रकार की भक्ति होती है, एक होती है साधन भक्ति, दूसरी होती है सिद्ध भक्ति। साधन भक्ति का मतलब होता है अपने मन को भगवान में लगाना, यह है साधन भक्ति। यह हमको करनी है, सबको, यह हम करेंगे। मन को भगवान में लगाएंगे तो मन को जो लगाने की प्रक्रिया है वो है साधन भक्ति। परंतु क्यों लगाना है मन भगवान में? क्योंकि हमको ये प्रेम भक्ति चाहिए, सिद्ध भक्ति चाहिए। तो क्यों कोई महापुरुष सदगुरु नहीं दे सकता ये प्रेम भक्ति? उसके पास तो खजाना है, तो वो दे दे। कहाँ देगा वो संत? वो प्रेम भक्ति का खजांची है, लेकिन वो आपको देगा कहाँ? जिस पात्र में उसको देना है वो अंतःकरण रूपी पात्र तो गंदा है, और ये प्रेम भक्ति हिलादिनी शक्ति का सार अंश है, दिव्य दिव्य। यदि ऐसे ही गुरु दे देगा बिना पात्रता के तो क्या होगा? टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे हमारे। ये तो दिव्य सामान है। तो दिव्य सामान पाने के लिए पहले पात्र को तैयार करना है, वरना ये तो ऐसे ही हो गया जैसे आप जल जलते हुए अंगारे मांग रहे हैं और लेकर जा रहे हैं कागज का पात्र कि इस कागज में जलते हुए अंगारे दे दीजिए। क्या होगा फिर उस कागज का? ऐसे ही हमारा अंतःकरण है ये, और इस अंतःकरण में जो अनंतानंत जन्मों की मैल है, पापों की परत है, उसमें वो दिव्य प्रेम भक्ति समाएगी कैसे?
तो इसीलिए पहले गुरु हमें साधन भक्ति कराता है, ताकि वो साधन भक्ति करके हमारा अंतःकरण रूपी पात्र तैयार हो जाए उस प्रेम भक्ति को पाने के लिए। तो साधन भक्ति से जब हम मन भगवान में लगाते हैं तो वो मन लगाते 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 फिर जब लग जाता है हमारा मन तो क्या होता है? पूर्ण शरणागति हो गई, मन भगवान में लग गया तो अंतःकरण शुद्ध हो गया, साफ हो गया। अब ये शुद्ध अंतःकरण में अब गुरु क्या करेगा? इस शुद्ध अंतःकरण को गुरु दिव्य शक्ति देकर उस अंतःकरण को दिव्य बनाएगा। पहले एक एक शब्द पर ध्यान दीजिए। हमारे साधन भक्ति से हमने जो साधन भक्ति की, मन को भगवान में लगाया, भगवान की शरणागति की, उसका परिणाम हमारा अंतःकरण शुद्ध हो गया। अब जब मन बुद्धि शुद्ध हो गई तो उस शुद्ध मन बुद्धि को गुरु जो हैं वो दिव्य बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? गुरु इसी ह्लादिनी शक्ति को उस शुद्ध अंतःकरण में दे देते हैं, डाल देते हैं। उस स्वरूप शक्ति, भगवान की जो निज शक्ति है, स्वरूप शक्ति, उस स्वरूप शक्ति के बल से ये ह्लादिनी शक्ति जाती है उस शुद्ध अंतःकरण में और जाकर विद्या अविद्या माया सब नष्ट कर देती है। और यानी ये जो थोड़ा बहुत सत्व गुण रूपी माया भी होगा तो उसको नष्ट कर देती है वो ह्लादिनी शक्ति। क्योंकि शुद्ध अंतःकरण होगा भी तो भी सत्वगुण हो सकता है, थोड़ा बहुत माया का विकार हो सकता है, तो उसको वो ह्लादिनी शक्ति समाप्त कर देती है, माया को भी। अब ये अंतःकरण पूरा दिव्य हो गया। इसीलिए शुद्ध अंतःकरण और दिव्य अंतःकरण में अंतर है। जब अंतःकरण हमारे बल से शुद्ध होगा तो भले ही तमोगुण रजोगुण चले जाएं, लेकिन सत्वगुण रहता है। इसीलिए जब हमारा अंतःकरण शुद्ध सत्वगुणी रहता है तब गुरु स्वरूप शक्ति के बल से ह्लादिनी शक्ति को प्रविष्ट कराते हैं और उस ह्लादिनी शक्ति से ये माया भस्म होती है, ये अविद्या विद्या माया सब चली जाती है, नष्ट हो जाती है। अब वो शुद्ध अंतःकरण दिव्य अंतःकरण बन जाता है। फिर जब ये दिव्य अंतःकरण बनता है, अब इसमें वो प्रेम भक्ति गुरु देते हैं। अब भगवान अधीन हो जाते हैं। अंतःकरण में, दिव्य अंतःकरण में प्रेम भक्ति आ गई, ये अमोलक वस्तु। अब भगवान उस भक्त के पीछे पीछे उसकी गुलामी करते। अहम भक्त पराधीनो ह्य स्वतंत्र इव द्विज, ये इसी प्रेम भक्ति के अधीन है वो भगवान। तो जिसके पास वो